हरियाणा के नूह मेवात में हुई हिंसा पर अब विदेश से भी प्रतिक्रिया आने लगी है। America के स्टेट डिपार्टमेंट ने हिंसक झड़पों पर बयान जारी करते हुए दोनों पक्षों से शांति की अपील की है। America के स्टेट डिपार्टमेंट के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा, ज़ाहिर तौर पर हमेशा की तरह America शांति की अपील करता है और दोनों पक्षों से हिंसक कार्य न करने की अपील करता है। दरअसल नूह में हिंदू संगठनों ने हर साल की तरह इस बार भी ब्रजमंडल यात्रा निकालने का ऐलान किया था। प्रशासन से इसकी इजाज़त भी ले ली गई थी। ब्रजमंडल यात्रा के दौरान इस पर पथराव हो गया था। देखते ही देखते ये हिंसा में बदल गया। सैकड़ों कारों में आग लगा दी गई। साइबर थाने पर भी हमला किया गया। फायरिंग भी हुई। इसके अलावा एक मंदिर में सैकड़ों लोगों को बंधक बनाया गया। पुलिस की दखल के बाद लोगों को वहाँ से निकाल लिया गया। पुलिस पर भी हमला हुआ और नूह के बाद सोहना में भी पथराव और फायरिंग हुई। वाहनों को आग के हवाले कर दिया गया। बता दें, मेवात नूह में शुरू हुई हिंसा गुरुग्राम तक पहुँच गई थी। भीड़ ने जहाँ मस्जिद पर हमला करके मौलवी की हत्या कर दी, इतना ही नहीं, दुकानों को भी आग के हवाले कर दिया था। इस हिंसा पर काबू पाने के लिए अर्धसैनिक बलों की 20 टुकड़ियों को तैनात किया गया था। नूह, पलवल, मानेसर, सोहना और पटौदी में इंटरनेट बंद कर दिया गया। अब स्थिति काबू में बताई जा रही है। आरएएफ ने कई जगहों पर फ्लैग मार्च निकाला। हिंसा के विरोध में विश्व हिंदू परिषद ने आज देशव्यापी प्रदर्शन बुलाया है। उधर हरियाणा में हिंसा को देखते हुए यूपी के 11 जिलों में अलर्ट है। राजस्थान में भरतपुर के बाद अब अलवर में भी धारा 144 लागू कर दी गई थी।